बांग्लादेश से हमारे मसाले एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहे हैं और मसाले में गुजरात से ज़्यादा जीरो, जो मेथी आती है, अपना ऑयल सीड, सीसम सीड है, इसबगोल है, वो ज़्यादा जा रहा है। तो ये दस बारह दिन से जो हालत बिगड़ गई है वहाँ पे, सत्ता परिवर्तन हुआ है समझ लो, तो अभी वहाँ पे बैंक भी बंद है, पोर्ट भी क्लियरेंस बंद है, तो हमारा व्यापार पूरा अभी ठप हो गया है। आगे नई गवर्नमेंट आएगी, क्या पॉलिसी लाएगी और किस तरह व्यापार होगा, वो भी हम लोग अभी उसमें कंफ्यूज है, वो क्लियरिटी नहीं मिल रही है।
कितना व्यापार होता था एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का, और खासकर गुजरात को किस कितना फटका पड़ेगा ये हालात को लेकर गुजरात में?
गुजरात में मसाले में उद्योग की बात करूं तो करीबन तीन सौ से पाँच सौ करोड़ का अपना व्यापार है आ, मसाले का बांग्लादेश के साथ। फिलहाल हमारा व्यापार करीबन पाँच साल से कंटिन्यू बढ़ रहा था। बांग्लादेश हमारा बहुत बड़ा बायर है, मगर ये व्यापार में अभी जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स है वो भी कंप्लीट नहीं हो रहे और जो हमारा बायर है बांग्लादेश के, वो भी हमें बोल रहे कि we we not need अभी कंटिन्यूटी कॉन्ट्रैक्ट। तो अभी फिलहाल तो लगता है तीन सौ चार सौ करोड़ का अपना व्यापार है, वो अभी आगे तो कैसे होगा वो तो आगे स्थिति सामान्य होगी तो आगे पता चलेगा।
ये बात तो हुई, ये गुजरात से क्या जाता था ये बात थी, वहां से क्या आता था तो उसको लेकर दाम किस प्रकार का अभी असर देखने को मिलेगा?
आ, देखो, पहली बात तो ये देखो कि India का जो बांग्लादेश का व्यापार है वो करीबन सोलह बिलियन का व्यापार है। इनमें से हम एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, इंपोर्ट कम कर रहे हैं, तो हमारा सरप्लस है, सरप्लस ट्रेड है उनके साथ। और आपका जो क्वेश्चन है कि क्या इंपोर्ट हम लोग करते थे, तो हमारा इंपोर्ट ज़्यादा जूट बैग्स, वुवन बैग्स आती है, उसमें हमारा फीस में उसमें हमारा ज़्यादा इंपोर्ट हमारा बांग्लादेश से होता है। तो अभी वो और जो बाकी जो टेक्सटाइल्स का जो मटेरियल्स है, यार्न फैब्रिक्स है, वो सब थोड़ा थोड़ा यहाँ पे इंपोर्ट होता था। तो ये तो अभी आना भी बंद हो जाएगा। तो वुवन बैग्स, फैब्रिक्स और जो जूट बैग्स है, जो जूट बोलते हैं, उसकी में थोड़ा शॉर्टेज की संभावना है।
बात कही आपने सोलह बिलियन व्यापार की, तो उसमें से बांग्ला मतलब एक्सपोर्ट कितना होते थे और इंपोर्ट कितना होता?
सोलह बिलियन व्यापार में हमारा तेरह चौदह बिलियन का हमारा एक्सपोर्ट है, दो बिलियन का हमारा इम्पोर्ट है।
तो ये जो पूरा सोलह चौदह बिलियन मतलब ये पूरा का पूरा फटका मतलब।
हाँ, हमारा बांग्लादेश फिफ्थ हमारा कंट्री है, पार्टनर है जो सरप्लस ट्रेड करता है हमारे साथ। हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं और कम इम्पोर्ट करते हैं, तो that is good for our our country.